जय हिंद दोस्तों, Anil Sir ITI channel आपसे का बहुत बहुत स्वागत है। Railway recruitment cell south eastern railway Kolkata की तरफ से ITI pass out candidates के लिए 1785 पोस्ट पर अप्रेंटिसशिप निकल कर आई थी दोस्तों, जिसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का आज Merit list जारी कर दिया गया है, जिसके बारे में पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब करके दोस्तों शेयर कर दीजिएगा, और भी कई सारी अपडेट्स हैं जो आपको चैनल पर मिल जाएगी, तो चैनल पर विजिट करके आप चेकआउट कर लीजिएगा। और Anil Sir ITI website पर जाए तो सभी वैकेंसी के फॉर्म भरने के लिंक मिल जाएंगे, इसका Merit list भी आपको यहीं पर देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप railway LP technician, group D या अन्य का एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Anil Sir ITI app download कर लीजिए, जहां पर आपको कई सारे एग्जाम के लिए test series, study materials, practice set paper, किताबें आपको देखने के लिए मिल जाएंगी, जो आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। आज ही जाकर के डाउनलोड कर लीजिएगा। हम बात करने वाले SER Kolkata के Merit list के बारे में। ये Merit list आपको डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप Telegram भी ज्वाइन कर लीजिएगा, Anil Sir ITI के नाम से है, वहाँ पर लेटेस्ट अपडेट मिल जाता है। South eastern railway garden reach Kolkata की तरफ से 2023-24 का जो अप्रेंटिसशिप जो नवंबर 2023 में निकल कर आया था उसी का है। 18/4 आज ही कुछ देर पहले इसका Merit list ऑफिशियल साइट पर जारी किया गया है। 1785 पोस्ट पर अप्रेंटिसशिप निकली थी 29 नवंबर 2023 को, जिसमें डेढ़ गुने कैंडिडेट को डीवी के लिए बुलाया गया है। ये जो Merit list है यूनिट वाइज बनाया गया है, unit wise, trade wise, category wise ये Merit list बना हुआ है। डीवी का भी डेट जारी हो चुका है, कॉल लेटर जो है आपको बताया जाएगा, जब लिंक आएगा तो हम आपको बता देंगे, तो आप कॉल लेटर अपना डाउनलोड करके भी अपना देख लीजिएगा। लिंक आते ही हम Anil Sir ITI website पर भी लिंक दे देंगे, Telegram पर भी हम आपको लिंक दे देंगे, ठीक है, देख लीजिएगा। कॉल लेटर आएगा, यहाँ बताया गया है कि ऑफिशियल साइट पर जो है कॉल लेटर बहुत जल्द ही अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या क्या लेकर जाना है, कैसे बनेगा, सभी देखेंगे। उसके पहले आपको Merit list आपको दिखा देते हैं। ये Merit list है दोस्तों 56 पेज का, जिसमें एक पेज तो पहला दिया गया है नोटिस, बाकी जो है 55 पेज का Merit list है, जिसमें आपका नाम, कौन सा यूनिट अलॉट हुआ है, कौन सा ट्रेड है आपका, क्या डेट ऑफ बर्थ है, कौन सी कैटेगरी है आपकी और कौन सा कैटेगरी आपको अलॉट हुआ है और कितने तारीख को डीवी है, उस सभी जानकारी इसमें दी गई है, ठीक है। 1 मई से डीवी शुरू हो रहा है दोस्तों और ये डीवी चल रहा है नौ, नौ मई 2024 तक ये डीवी चलने वाला है। टोटल पच्चीस सौ बिरासी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। सीटों की संख्या देखिएगा तो 1785 है, जबकि सेलेक्टेड कैंडिडेट की संख्या 2582 है। तो इसमें जो कैंडिडेट नहीं जाएंगे उनके बदले जो 50% जो एक्स्ट्रा कैंडिडेट है उनको यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये मान लेना है कि कुछ कहा जाता है कि अगर जैसा ऐसा नहीं है कि आपको डीवी में बुला लिया गया तो आपका हो ही गया, ऐसा नहीं है। मान लीजिए सभी कैंडिडेट पहुँच जाते हैं तो सभी का तो होगा नहीं, होगा सिलेक्शन कितना 1785 लोगों का।
लेकिन बहुत ही कम ऐसा होता है कि जो कैंडिडेट का जो है डीवी के लिए आता है नहीं होता है, क्योंकि देखिए चालीस से पैंतालीस परसेंट कैंडिडेट तो डीवी में ही नहीं पहुंच पाते हैं, ठीक है। ये जो Merit list बना है उसके डीवी के लिए जब जाइएगा तो आपको आपके पास सभी डॉक्यूमेंट के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और उसके साथ उसके फ़ोटो कॉपी पे सेल्फ अटेस्टेड भी होना चाहिए। कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाना, तो जो आपने फॉर्म भरा था उसका एप्लीकेशन का प्रिंट आउट होना चाहिए, डीवी का डेट डेट ऑफ बर्थ आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, जन्म प्रमाण पत्र नहीं है तो मैट्रिक का मार्कशीट सर्टिफिकेट ले लीजिएगा तो उससे भी आपका हो जाएगा। ITI का मार्कशीट सर्टिफिकेट आपको ले जाना है और आप ओबीसी एससी एसटी हैं तो उसका भी सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट का कास्ट सर्टिफिकेट आपको भारत सरकार का होना चाहिए, ठीक है, किसी भी स्टेट गवर्नमेंट वाला यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं होगा। आगे की बात करें तो यहाँ पे सभी डॉक्यूमेंट तो ले ही जाना है। पीडब्ल्यूडी वाले पीडब्ल्यूडी का सर्टिफिकेट ले जाएंगे, एक सर्विसमैन वाले एक सर्विसमैन का सर्टिफिकेट ले जाएंगे और सभी डॉक्यूमेंट के एक सेट फोटो कॉपी ले लेना है जिस पे आपका सिग्नेचर होना चाहिए, ठीक है। आपका सिग्नेचर होगा सभी डॉक्यूमेंट पे। तीन पासपोर्ट साइज फोटो ले लेना है जो आपने फॉर्म भरते वक्त दिया था, अगर वो नहीं है तो रिसेंट का जो है कोई पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपको ले लेना है। मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा, किसी भी भारत सरकार के रेपुटेड जो है आ, मेडिकल है हॉस्पिटल है, वहीं पर आपको असिस्टेंट सर्जन या सर्जन होंगे, उनसे ही आपको ये मेडिकल बनवाना है, ठीक है। मेडिकल बनवा लीजिएगा। और डेढ़ गुने कैंडिडेट को यहाँ पर देखिए तो बुलाएगा डेढ़ गुना कैंडिडेट को। जाना कहाँ पर है तो दो की देखिए बी एन आर ऑडिटोरियम है, South Eastern Railway headquarter Garden Reach Kolkata में आपको डीवी के लिए पहुंचना है, रिपोर्ट करना है। अपने समय से रिपोर्ट करें, नहीं तो यहाँ पर आपको समस्या होने लगेगी। काफ़ी सारे कैंडिडेट जो है यहाँ पर लेट से जाएंगे तो फिर दिक्कत भी होगी। लेकिन आपको मान लीजिए पाँच तारीख को ना जाना था, पाँच को नहीं जा पाए तो आप नौ तक जा सकते हैं, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। मान लीजिए दो तारीख को था, दो तारीख को कोई परीक्षा है तो नहीं जा पा रहे हैं, तो आपको जो है नौ तारीख के पहले आपको डीवी के लिए पहुँच जाना है, ठीक है। पहुँचेगा तो उसके बाद जो है ज्वाइनिंग Merit list आएगा तो उसमें आपका जो है नाम आएगा। फिलहाल तो आपको कॉल लेटर आना बाकी है, दो तीन दिन में जो है कॉल लेटर भी आएगा, आते ही आपको लिंक Telegram पर हम आपको अपडेट कर देंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो हेल्पफुल होगा। Merit list आप मिला लीजिए, Merit list में सभी जानकारी दी गई है। Merit list में जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट है और जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट है नीचे अपना ट्रेड कमेंट करके बताइएगा। साथ ही साथ आपका एवरेज परसेंटेज क्या था, क्या आपका कैटेगरी क्या था, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। इससे क्या होगा, जो पता चल पाया जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड नहीं हुए हैं उनको कट ऑफ भी जानकारी मिल जाएगा, ठीक है। क्योंकि कट ऑफ अभी तक ऑफिशियली अनाउंस नहीं हुआ है इसलिए बता नहीं सकते, जैसे ही ऑफिशियली आ जाएगा आपको हम बता देंगे, ठीक है। बाकी जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं तो नीचे कमेंट करिए आपका सिलेक्शन कहाँ पर हुआ है, क्या आपका कैटेगरी था, क्या ट्रेड था, कितना एवरेज परसेंटेज था, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलता है अगली वीडियो में आपसे, क्या बहुत बहुत धन्यवाद।